Adrenaline का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Adrenaline जो है वो एक हार्मोन होता है और इस हार्मोन को जो है एपिनेफ्रिन नाम से भी जाना जाता है। और ये हार्मोन जो है हमारा स्ट्रेस या डेंजर, यानी कि जो स्ट्रेस होता है यानी तनाव होता है या डेंजर जो खतरा होता है, उस रिस्पॉन्स में ये काम करता है। उस समय जो है ये हमारी बॉडी रिलीज करती है और उससे फाइट करने में हमारी मदद करता है और ये रिलीज हमारी किडनीज से होता है। तो इसको थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं। Adrenaline, also known as epinephrine, is a hormone and a neurotransmitter. Hormone और न्यूरोट्रांसमीटर है। न्यूरोट्रांसमीटर का मतलब होता है जो हमारे न्यूरॉन्स या हमारे मस्तिष्क तक एक संदेश पहुंचाता है, उसको न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। That plays a vital role in the body's fight or flight response to stress and danger. It is produced by the adrenal glands, यानी कि इसे एड्रेनल ग्लैंड के द्वारा स्रावित किया जाता है, यानी कि ये जो एड्रेनल ग्लैंड होती है वो इसे बनाती है और ये हमारी किडनी के सबसे ऊपर वाले हिस्से पर होती है, यानी कि which are the located on top of each kidney, यानी कि हमारे दोनों किडनी के बिल्कुल टॉप पर ये होती है। Adrenaline is released into the blood stream in response to various stressful and challenging situations and it has several psychological effects, यानी कि जो Adrenaline है ये ब्लड स्ट्रीम में स्ट्रेसफुल जो टाइम होता है या कोई चैलेंजिंग टाइम होता है उस समय जो है हमारी जो ये एड्रेनल ग्लैंड्स होती हैं यानी ग्रंथियां होती हैं ये इसको हमारे खून के अंदर मिला देती हैं और उसके बहुत सारे साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स होते हैं। सबसे पहला इफेक्ट होता है इसका, हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है और इसके बाद दूसरा इसका असर ये होता है कि जो हमारी सांस लेने की नली होती है वो फैल जाती है, यानी कि हम ज़्यादा सांस एकदम से ले पाएँ, ज़्यादा ऑक्सीजन इनटेक कर पाएँ। और जो ब्लड का है रीडिस्ट्रीब्यूशन भी ये इससे होता है, यानी कि ब्लड जो है हमारा तेज़ी से दौड़ने लग जाता है, मसल्स में, ब्रेन में ज़्यादा ब्लड जाना शुरू हो जाता है और हमारी जो परफॉर्मेंस और जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है, यानी कि बॉडी की जो ताकत है वो बूस्ट हो जाती है एक तरीके से। और हमारी जो सेंसेस होती हैं यानी कि हमारा दिमाग भी बहुत तेज़ हो जाता है, उस टाइम हम बहुत ज़्यादा तेज़ी से चीज़ों को एनालाइज कर पाते हैं और रिस्पॉन्ड कर पाते हैं। और पेन का सेंसेशन जो है कम हो जाता है, यानी कि उस समय जो दर्द है वो कम हो जाता है। तो ये Adrenaline का काम है हमारी बॉडी में। इसके बारे में और डिटेल से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप इसे पढ़ सकते हैं। जो मुख्य बातें थी वो Adrenaline के बारे में मैंने आपको बता दी। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य से बनाया गया है। हमने किसी भी प्रकार की कोई मेडिकल जानकारी आपको नहीं दी है, ना ही हम किसी प्रकार की मेडिकल सलाह देते हैं। किसी भी प्रकार की मेडिकल सलाह के लिए आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।